Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज के इस वीडियो का टॉपिक है how to recover Twitter account. दोस्तों बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि वो लोग अपने Twitter account को रिकवर नहीं कर पाते हैं। दोस्तों उन लोग account तो क्रिएट कर लेते हैं, बट जब वो पासवर्ड भूल जाते हैं तो जब पासवर्ड ही नहीं याद रहता तो वो अपने account को लॉगिन नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों जब ये लोग लॉगिन करने जाते हैं तो वहाँ पे उनको ट्विटर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। जैसे दोस्तों उन लोग को ये नहीं पता रहता कि उन्होंने account कैसे क्रिएट किया था, आईडी से या रजिस्टर मोबाइल नंबर से, तो उसी कारण कन्फ्यूज़न होता है और जो एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन होती है वो ट्विटर को नहीं मिल पाती, जिनके कारण वो अपने account को रिकवर नहीं कर पाते। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको फुल डिटेल बताऊँगा कि कैसे आप Twitter account में लॉगिन हो पाएंगे, कैसे आप अपने पासवर्ड को रिकवर कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे दो तरीका होता है, एक होता है या तो आप ईमेल आईडी से वहाँ पे लॉगिन करिए या तो मोबाइल नंबर से। तो दोस्तों यहाँ पे एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, या तो आप मोबाइल नंबर से रजिस्टर करिए चाहे आप अपने ईमेल एड्रेस से रजिस्टर करिए। वहाँ पे ट्विटर जब आप लॉगिन करते हो तो आपको बोलता है we have found two account और more then one account. तो दोस्तों ये जो सिस्टम ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है, क्योंकि जब ऐसे लिख के आता है कि we have found one more than one account, तो यहाँ पे दोस्तों आप लॉगिन नहीं कर पाते हो, चाहे आप अपना मोबाइल नंबर दो चाहे आप अपना ईमेल एड्रेस दो। तो यहाँ पे दोस्तों उस सिचुएशन से कैसे आप लॉगिन कर पाओगे, कैसे आप दोस्तों अपने account को रिकवर कर पाओगे, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let get started.
तो दोस्तों हम लोग आ गए अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन पे। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप Twitter account को कैसे रिकवर कर सकते हो। दोस्तों जब कोई पासवर्ड भूल जाता है तो वो अपने account को एक्सेस नहीं कर पाता। तो यहाँ पे अगर आप भी चाहते हो अपने किसी पुराने account को रिकवर करना तो वो आपको करने के लिए कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। यहाँ पे Twitter account है तो इस इंटरफेस पे लिख के आ रहा है क्रिएट account और नीचे है लॉगिन। तो अगर आपको लॉगिन करना है, मतलब आप पुराने account को रिकवर करना है, तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन मिलेंगे, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और यूज़र नेम। आपको तीनों में से जो भी पता हो उसके हेल्प से आप रिकवर कर सकते हैं account. यहाँ पे जैसे मैंने अपना नंबर डाला, जब मैं सर्च करूँगा तो यहाँ पे लिखा आएगा we found more than one account. तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है जब हम अपने account को रिकवर करते हैं। तो यहाँ पे ये बता रहा है कि इस एक नंबर से दो account यहाँ पे इनको शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे आपको यूज़ करना है अपना यूज़र नेम। तो दोस्तों यूज़र नेम अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि आपका account तो क्रिएटेड ही है, तो आप किसी और के Twitter account से सर्च कर सकते हो अपना account और वहाँ पे आपको टॉप में यूज़र नेम दिख जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों यूज़र नेम जैसे मैंने अपना डाल दिया, उसके बाद सिंपली आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों इनको हमारा account मिल गया है, इन्होंने फाइंड कर लिया है। तो ये है मेरा account shivaay shashank और ये जो यूज़र नेम था वो शशांक शिवाय था। तो ये आप देख सकते हो कि ये सेम नहीं होता है, इसलिए आपको दूसरे account से चेक करना होगा। और यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि ये एक code भेजेंगे आपके इस नंबर पे, जो एंडिंग ज़ीरो ज़ीरो है। तो यहाँ पे आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये आपके नंबर पे एक code भेजेंगे जिसके हेल्प से वो वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लिख के आ रहा है चेक your phone, मतलब ये हमारे फ़ोन में हम लोग को एक code भेजे हैं। तो दोस्तों ये है वो code जहाँ पे मैंने हाइड किया है और ये सिर्फ तीन मिनट के लिए ही वैलिड है। तो यहाँ पे आपको तीन मिनट के अंदर इस code को वेरीफाई कर लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये हम लोग के पास एंटर your password का एक ऑप्शन आ रहा है जहाँ पे हम लोग पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो जितना ये बड़ा पासवर्ड होगा उतना ये वेरी स्ट्रॉन्ग, मतलब कि ये स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनता जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जल्दी से अपना पासवर्ड डाल लिया है। उसके बाद नीचे आपको री एंटर करना है वही सेम पासवर्ड, और जब आप दोनों पासवर्ड डाल लोगे तो उसके बाद सिंपली आपका ये जो पासवर्ड है वो नया पासवर्ड हो जाएगा, मतलब ये जो आपका पासवर्ड है वो रीसेट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप बहुत ईजिली अपने account को रिकवर कर सकते हो। आपको तीनों में से कोई भी चीज़ पता हो तो आप इसको रिकवर कर सकते हो, चाहे वो आपका मोबाइल नंबर हो या आपका ईमेल एड्रेस हो या आपका यूज़र नेम हो। तो यहाँ पे दोस्तों यूज़र नेम पता करना बहुत ईजी है जैसे कि मैंने आपको बताया, और अगर आपको मोबाइल नंबर पता है तो भी आप ये चीज़ कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने दोनों चीज़ नेक्स्ट कर दी। तो यहाँ पे हमसे पूछ रहा है why did you change your password, मतलब आपने अपना पासवर्ड क्यों चेंज किया। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है। यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का एक ऑप्शन है हमारे पास, दूसरा है कि आपका account कोई और एक्सेस कर लिया था, और थर्ड है अनदर रीज़न। तो आपको सिंपली फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है और सबमिट करना है। तो यहाँ पे लिखा आएगा you are all set, you have successfully change your password. तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो account है वो रिकवर हो गया है और आप बहुत ही ईजिली अपने account को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जो मेरा shivaay shashank का लोगो है वो टॉप पे दिखा रहा है, और यहाँ पे पूछेगा रिव्यू योर नंबर. तो ये आपसे पूछेगा कि आपको अपना मोबाइल नंबर इस account से जो लिंक है वो चेंज करना है कि यही रहने देना है। तो जो भी आप चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे मैं सेम नंबर पे ही क्लिक करूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है welcome back. तो आप देख सकते हो जो मेरा account है वो बहुत ईजिली रिकवर हो गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो यूज़फुल लगा होगा। वीडियो यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे एंड यूज़फुल वीडियोज़ अपने चैनल पे लाते रहता हूँ। Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.